नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपको स्वागत करता हूं Laxmikanth की स्टेट लेजिस्लेचर की एक और वीडियो में। यहाँ पे legislative procedure in the state legislature के बारे में जानेंगे, Ordinary बिल्स के केस में क्या होता है और MONEY BILLS के केस में क्या होता है, यही दो चीजें हम लोग यहाँ पे देखेंगे। देखिए दोस्तों, इसके बारे में मैं पहले आपसे ऑलरेडी बात कर चुका हूँ, ठीक है। अगर आपने मेरी लोकसभा राज्यसभा की वीडियोस देखी है तो लोकसभा और राज्यसभा में Ordinary बिल्स को कैसे पास कराया जाता है, MONEY BILLS को कैसे पास कराया जाता है, काफी हद तक चीजें यहाँ पे सेम है। कुछ डिफरेंसेस हैं, उन डिफरेंसेस को मैं बहुत डिटेल में और बहुत प्रॉपर तरीके से आपको समझा दूंगा। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल पर ज्वाइन बटन दबा के मेंबर भी बन सकते हैं, हेल्प भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके चैनल डाउट्स का जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाएगी। तो अब बात करते हैं Ordinary बिल्स की। देखिए Ordinary बिल्स आपको पता ही Ordinary बिल्स क्या होते हैं, ये तो मैंने आपको समझा ही रखा है लोकसभा और राज्यसभा जब मैं आपको पढ़ा रहा था। तीन तरीके के बिल्स होते हैं जब आप पार्लियामेंट की बात करते हो। एक होते हैं Ordinary बिल्स, एक होते हैं MONEY BILLS, एक होते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स। अब यहां पे बात हो रही स्टेट लेजिस्लेचर की, तो ऑब्वियस ही बात है स्टेट लेजिस्लेचर में संविधान को अमेंड करने वाला बिल तो आएगा नहीं, लेकिन MONEY BILL आ सकता है और Ordinary बिल आ सकता है। तो अगर Ordinary बिल की बात की जाए तो स्टेट लेजिस्लेचर दो प्रकार का होगा, या तो स्टेट लेजिस्लेचर आपका यूनिकैमरल होगा या बाइकैमरल होगा। तो अगर यूनिकैमरल है तो, तो एक ही हाउस है भाई, तो उसी में आप इंट्रोड्यूस करोगे क्या अपना Ordinary बिल। लेकिन अगर बाइकैमरल लेजिस्लेचर है तो बाइकैमरल लेजिस्लेचर में क्या होगा कि या तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में या स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में इंट्रोड्यूस होगा वो बिल। तो दोनों में से कहीं पे भी इंट्रोड्यूस हो सकता है इस बिल को, या तो एक मिनिस्टर इंट्रोड्यूस कर सकता है या एक मेंबर इंट्रोड्यूस कर सकता है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि मिनिस्टर ही करेगा मेंबर नहीं करेगा। एक बार बिल इंट्रोड्यूस हो गया तो तीन स्टेजेस आती हैं, first reading, second reading, third reading. First reading, second reading, third reading क्या होता है ये जानना है तो लोकसभा और राज्यसभा में जो बिल पासेज की वीडियोस हैं वो मैंने बता रखी हैं। एक बार बिल उस हाउस में पास हो गया जिस हाउस में वो ओरिजिनेट हुआ था, उसके बाद उसको सेकंड हाउस में भेजा जाता है। तो अगर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में पास हो गया तो काउंसिल भेजेंगे, काउंसिल में पास हो गया तो असेंबली में भेजेंगे। और अगर एक बार दोनों हाउसेस ने बिल को पास कर दिया अमेंडमेंट के साथ या बिना अमेंडमेंट के, तो भाई देखिए अगर यूनिकैमरल लेजिस्लेचर और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने साइन पास कर दिया बिल को, तो ऑब्वियस सी बात है वो गवर्नर के पास चला जाएगा एसेंट के लिए। प्रॉब्लम तब आती है जब बाइकैमरल लेजिस्लेचर हो। ज्यादातर केसेस में होता क्या है बाइकैमरल लेजिस्लेचर में कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में बिल की शुरुआत होती है और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में जब बिल जाता है तो तीन स्टेजेस में उसके ऊपर बहस होगी, first reading, second reading, third reading. और एक बार वो लेजिस्लेटिव असेंबली से पास हो गया तो उसके बाद उसको ट्रांसफर किया जाएगा लेजिस्लेटिव काउंसिल में। लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी भाई first reading, second reading, third reading होगी। अब ऐसा नहीं कि लेजिस्लेटिव काउंसिल में शुरुआत नहीं हो सकती, लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी शुरुआत हो सकती है, वहां पे भी फर्स्ट सेकंड थर्ड होगी और फिर बाद में जब लेजिस्लेटिव असेंबली आएगा वहां पे भी फर्स्ट सेकंड थर्ड होगी।
तो यहाँ पे हम ये देखते हैं कि बिल एक बार स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से पास हो गया और वो पहुँचा स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास, तो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास क्या-क्या ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास ये है कि जैसा असेंबली ने बिल को पास किया वैसे वो पास कर दें, कोई भी अमेंडमेंट ना करें। दूसरा, वो अमेंडमेंट्स को सजेस्ट करें, बिल में कुछ अमेंडमेंट लेके आए और उन अमेंडमेंट के आधार पर बिल को वापस भेजें स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में और उनसे बोले कि भाई ये कुछ रिकंसीडर कर लीजिए। तीसरा, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल बोल दे कि हम बिल को रिजेक्ट करते हैं। चौथा, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल उस बिल के ऊपर कोई भी एक्शन ना ले और बिल को पेंडिंग रखे। ठीक है, तो भाई अगर काउंसिल ने बिल को पास कर दिया कुछ अमेंडमेंट्स के साथ और वो अमेंडमेंट्स स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली मान लेती है, तो फिर यह मान लिया जाएगा कि वो बिल बोथ हाउसेस से पास हो गया है उस मॉडिफाइड फॉर्म में। यानी बिल को बनाया था स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने, उसके अंदर काउंसिल ने कुछ सजेशंस किए और वो सजेशंस वापस गए असेंबली के पास, और ओवरऑल उन सजेशंस को अगर असेंबली ने मान लिया तो ये मान लिया जाएगा कि हाँ भाई बोथ हाउसेस से बिल पास हो गया है और उसको भेज दिया जाएगा गवर्नर के पास असेंट के लिए। अगर मान लीजिए स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल ने कुछ अमेंडमेंट्स को सजेस्ट किया है और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली उन अमेंडमेंट्स को रिजेक्ट कर देती है, तो उस केस में क्या होगा? दूसरा, हो सकता है कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने बिल पास किया, बिल पहुँचा स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल ने तीन महीनों तक बिल को पेंडिंग रखा। तो दो चीजें हैं दोस्तों, एक तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने बिल पास किया और काउंसिल ने उसको सीधे सीधे मना कर दिया कि हम इसको रिजेक्ट करते हैं। दूसरा, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने बिल पास किया और काउंसिल ने उसको तीन महीने तक पेंडिंग रखा। ये दो केसेस हैं। इन दोनों केसेस में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली फिर से बिल को पास कर सकती है और फिर से उसको काउंसिल के पास भेज सकती है। तो तीन महीने तक पेंडिंग रखा या स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल ने बिल को रिजेक्ट कर दिया, उस केस में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली फिर से उस बिल को पास कर सकती है, फिर से काउंसिल के पास भेजेगी। हो सकता है कि काउंसिल फिर से बिल को रिजेक्ट कर दे, या हो सकता है काउंसिल उसको फिर से पेंडिंग रखे बट एक महीने तक पेंडिंग रख सकता है। तो मान लीजिए कि दोबारा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने बिल पास किया और काउंसिल के पास भेजा, काउंसिल ने उसको फिर से रिजेक्ट कर लिया या एक मंथ तक कुछ नहीं किया, उसको पेंडिंग रखा, तो जिस फॉर्म में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने बिल को पास किया था उस फॉर्म में बिल को मान लिया जाएगा कि वो दोनों हाउसेस से पास हो चुका है। तो Ordinary Bill के केस में जो पूरी ताकत है वो असेंबली के पास है। ज्यादा से ज्यादा काउंसिल ये कर सकती है कि बिल को टोटल चार महीने के लिए पेंडिंग रख सकती है। तीन महीने के लिए पेंडिंग रखा था पहली बार जब बिल एसएलए से एसएलसी से में आया था, और दूसरी बार पेंडिंग रखा एक महीने के लिए जब बिल एसएलए से एसएलसी में आया। फिर याद रखिएगा, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में ज्वाइंट सिटिंग का कोई भी प्रावधान नहीं। जिस तरीके से हमारी लोकसभा राज्यसभा में Ordinary Bill के केस में ज्वाइंट सिटिंग का प्रावधान है, यहाँ पे नहीं है।
उसके बाद अगर आप बात करो कि मान लीजिए कोई बिल स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में शुरू हुआ और वो पहुंचा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के पास और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने उस बिल को रिजेक्ट कर दिया, वो बिल वहीं खत्म हो जाएगा, डेड हो जाएगा, उसके आगे कुछ भी नहीं होगा। तो यहां पे काउंसिल को बहुत कम ताकत दी गई है। राज्यसभा के पास जितनी ताकत है ना, उससे बहुत कम ताकत किसके पास है? काउंसिल के पास है। अब हम बात करते हैं आर्टिकल 200 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। देखिए, एक बार बिल असेंबली से और काउंसिल से, अगर आपका बाइकैमरल लेजिस्लेचर है या फिर सिर्फ असेंबली से अगर यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है, पास होने के बाद गवर्नर के पास पहुंचता है तो गवर्नर के पास चॉइस चार ऑप्शंस होते हैं। गवर्नर या तो उस बिल के ऊपर अपनी असेंट दे देगा, गवर्नर या तो उस बिल को रिजेक्ट कर देगा, गवर्नर या तो उस बिल को रिटर्न कर देगा for the reconsideration of the houses और हाउस, यानी कि अगर यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है तो रिकंसीडरेशन एसएलए करेगा, बाइकैमरल में एसएलए एसएलसी दोनों करेंगे चूंकि दोनों ने पास किया था। और चौथा जो कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, या तो गवर्नर उस बिल को प्रेसिडेंट की एसेंट के लिए रिजर्व कर देगा। अब अगर गवर्नर ने बिल के ऊपर एसेंट दे दिए तो बिल एक्ट बन जाएगा और स्टैट्यूट बुक में पब्लिश हो जाएगा, मतलब लीगली वो अप्लाई हो गया स्टेट में। अगर गवर्नर ने अपनी एसेंट को देने से मना कर दिया तो बिल वहां खत्म हो जाएगा, एक एक्ट नहीं बनेगा। और अगर गवर्नर बिल को रिकंसीडरेशन के लिए वापस भेजता है और बिल फिर से दोनों हाउसेस में पास होके फिर से गवर्नर के पास एसेंट के लिए आता है तो फिर गवर्नर को अपनी एसेंट देनी पड़ेगी। CENTRE पे प्रेसिडेंट के लिए भी यही रूल है कि भाई अगर प्रेसिडेंट ने रिकंसीडरेशन के लिए बिल को वापस भेजा है और लोकसभा राज्यसभा ने रिकंसीडर करके फिर से बिल को पास करके प्रेसिडेंट के पास भेज दिया तो उसको अप्रूवल देना पड़ेगा। सिमिलरली गवर्नर ने बिल को रिकंसीडर करने के लिए यूनिकैमरल लेजिस्लेचर केस में एसएलए के पास भेजा, बाइकैमरल में एसएलए एसएलसी दोनों के पास भेजा और इन लोगों ने रिकंसीडर करके बिल को वापस भेज दिया गवर्नर के पास, तो गवर्नर को अपना एसेंट देना ही देना है, यानी गवर्नर के पास सस्पेंसिव वीटो है, यानी कुछ समय के लिए गवर्नर ने उस बिल को रोक दिया, बाद में तो उसको अपनी एसेंट देनी पड़ी। चौथा ऑप्शन ये था कि गवर्नर बिल को प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन के लिए, प्रेसिडेंट के अप्रूवल के लिए रिजर्व कर सकता है। अभी एक बार गवर्नर ने प्रेसिडेंट के कंसीडरेशन के लिए बिल को रिजर्व कर दिया, वहां पे गवर्नर की ताकत खत्म हो गई। एसेंट ऑफ प्रेसिडेंट आता है आर्टिकल 201 के अंदर। तो एक बार प्रेसिडेंट पिक्चर में आ गए और प्रेसिडेंट के पास कोई बिल पहुंचा स्टेट लेजिस्लेचर द्वारा पास, तो प्रेसिडेंट के पास क्या क्या ऑप्शन है कि प्रेसिडेंट अपना एसेंट दे सकते हैं बिल के ऊपर, प्रेसिडेंट अपने एसेंट को विदहोल्ड कर सकते हैं यानी रिजेक्ट कर सकते हैं बिल को, प्रेसिडेंट उस बिल को रिकंसीडरेशन के लिए भेज सकते हैं both house of state legislature के पास, और एक बार प्रेसिडेंट ने बिल को रिकंसीडर करने के लिए both houses of state legislature के पास भेज दिया तो छह महीने के अंदर में उन हाउसेस को रिकंसीडर करना है। अभी मान लीजिए वो हाउसेस बाइकैमरल में या फिर हाउस यूनिकैमरल में फिर से बिल को अमेंडमेंट के साथ या बिना अमेंडमेंट पास करके प्रेसिडेंट के पास भेजता है, यहां पे प्रेसिडेंट क्या करेगा इसके बारे में संविधान में लिखा नहीं है।
अब अगर संविधान में यह लिख दिया जाता कि बिल एक बार रिकंसीडर होकर प्रेसिडेंट के पास आए तो प्रेसिडेंट को अप्रूवल देनी पड़ेगी, तो बात अलग होती। अब जब संविधान में कुछ नहीं लिखा है तो इसका मतलब यह है कि बिल को रिकंसीडरेशन के लिए भेजा गवर्नर ने किसके पास? स्टेट लेजिस्लेचर के पास। स्टेट लेजिस्लेचर ने बिल को विद और विदाउट अमेंडमेंट पास करके फिर से भेजा किसके पास? प्रेसिडेंट के पास। अभी इस केस में प्रेसिडेंट अप्रूवल देगा या नहीं देगा ये प्रेसिडेंट की मर्जी है। प्रेसिडेंट चाहे तो अप्रूवल दे दे, प्रेसिडेंट चाहे तो अप्रूवल ना दे। इस केस में अप्रूवल देना प्रेसिडेंट के लिए मैंडेटरी नहीं है। फाइनली आते हैं किस पे, हम लोग अब पहुंच रहे हैं MONEY BILL पे। देखिए MONEY BILL को स्टेट लेजिस्लेचर में इंट्रोड्यूस करने का, पास कराने का जो प्रोसीजर है काफी हद तक दोस्तों आपका CENTRE के जैसा ही है, कुछ बेसिक डिफरेंसेस जो मैं आपको बताऊंगा। MONEY BILL को स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकता, जिस तरीके से MONEY BILL को CENTRE में राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकता। और MONEY BILL को जब इंट्रोड्यूस किया जाएगा तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में इंट्रोड्यूस किया जाएगा और गवर्नर की प्रायर रिकमेंडेशन के साथ इंट्रोड्यूस किया जाएगा। सिमिलरली CENTRE में भी MONEY BILL को लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जाता है with the prior recommendation of the president of India. और MONEY BILL हमेशा एक गवर्नमेंट बिल होगा, यानी कि उसको केवल एक मिनिस्टर ही इंट्रोड्यूस करेगा, प्राइवेट मेंबर MONEY BILL को इंट्रोड्यूस नहीं कर सकता। एक बार MONEY BILL लेजिस्लेटिव असेंबली से पास हो गया, और लेजिस्लेटिव असेंबली से तो पास हो ही जाता है, अगर लेजिस्लेटिव असेंबली से पास नहीं हो सरकार गिर जाएगी। बिल एक बार लेजिस्लेटिव असेंबली से पास हो गया तो वो लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास जाएगा। अभी MONEY BILL के केस में तो लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास और ताकतें कम है, Ordinary BILL के केस में तो लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास ताकत कम थी, MONEY BILL में और कम है। तो यहां पे अगर एक MONEY BILL लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास पहुंचता है तो भैया ना उसको अमेंड कर सकता है लेजिस्लेटिव काउंसिल, ना उसको रिजेक्ट कर सकता है, रिकमेंडेशंस को सजेस्ट कर सकता है, अमेंडमेंट्स को सजेस्ट कर सकता है थ्रू रिकमेंडेशन कौन? लेजिस्लेटिव काउंसिल। उन रिकमेंडेशन को मानना ना मानना स्टेट लेजिस्लेटिव का प्रेरोगेटिव है। और मैक्सिमम 14 दिन के अंदर स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल को अपनी रिकमेंडेशन देनी, जैसे ही 14 दिन क्रॉस हुए स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली द्वारा पास किया गया MONEY BILL मान्य हो जाएगा। तो एक बार स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से MONEY BILL पास होकर स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास पहुंचा तो या तो 14 दिन के अंदर आप अमेंडमेंट्स प्रपोज कर दो और 14 दिन डिले हो गया तो जो अमेंडमेंट्स प्रपोज किए हैं अगर पहला 14 दिन में अगर उनको सरकार मानना चाहे वेल एंड गुड, वो इनकॉर्पोरेट हो जाएंगे, नहीं मानना चाहे तो वो वहीं रिजेक्ट हो जाएंगे। और 14 दिन बीत गए, एसएलसी ने कुछ नहीं किया, तो ये मान लिया जाएगा कि जिस फॉर्म में ओरिजिनली स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने MONEY BILL पास किया था उसी फॉर्म में वो MONEY BILL पास मान लिया जाएगा। स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के पास लेजिस्लेटिव काउंसिल से MONEY BILL के केस में बहुत ज्यादा ताकत है। State legislative council MONEY BILL को मैक्सिमम 14 दिन के लिए रोक सकती है। जब MONEY BILL पहुंचता है गवर्नर के पास तो गवर्नर उस पर अपना एसेंट दे सकता है, गवर्नर उसको रिजेक्ट कर सकता है, विदहोल्ड कर सकता है, या फिर गवर्नर प्रेसिडेंशियल एसेंट के लिए उस बिल को रिजर्व कर सकता है। गवर्नर रिकंसीडरेशन के लिए MONEY BILL को वापस नहीं भेज सकता, ये याद रखिएगा।
और जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया था, MONEY BILL को prior recommendation of the governor के साथ ही इंट्रोड्यूस किया जाता है एसएलए में, तो मोस्ट प्रोबेबली ज्यादातर केसेस में MONEY BILL को गवर्नर अप्रूवल दे देता है। क्योंकि बात दोस्तों ये है कि MONEY BILL को with the prior recommendation of governor introduce किया गया है, तो इंट्रोड्यूस होने से पहले ही MONEY BILL में क्या था गवर्नर को पता है। तो अगर गवर्नर को प्रॉब्लम थी तो पहले वो सरकार से बोल सकता था, पास होने के बाद बोलने का कोई मतलब बनता नहीं। लेकिन उसके बावजूद भी गवर्नर चाहे तो एसेंट देने से मना कर दे या फिर MONEY BILL को प्रेसिडेंट के रिकंसीडरेशन के लिए रिजर्व कर दे। अभी बिल प्रेसिडेंट के रिकंसीडरेशन के लिए रिजर्व हो गया तो प्रेसिडेंट या तो उस पर अपना एसेंट देगा या उस फिर उस पर अपना एसेंट देने को मना कर देगा। यहाँ पे प्रेसिडेंट बिल को reconsideration of the state legislature के लिए वापस नहीं भेज सकता। तो MONEY BILL को ना ही आपका गवर्नर और ना ही प्रेसिडेंट स्टेट में रिकंसीडरेशन के लिए वापस भेज सकता है। हाँ, उसको एक्सेप्ट कर सकता है, रिजेक्ट कर सकता है। कौन? गवर्नर भी और प्रेसिडेंट भी। एक बार गवर्नर ने MONEY BILL को प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन के लिए या फिर प्रेसिडेंट के अप्रूवल के लिए रिजर्व कर दिया तो गवर्नर की ताकत खत्म, फिर उस बिल पे एक्शन कौन लेगा? प्रेसिडेंट ही लेगा। तो ये था आज का एनालिसिस दोस्तों इस वीडियो का। जल्द ही अगली वीडियो में मिलेंगे जहां पे हम लोग लेजिस्लेटिव प्रोसीजर ऑफ पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर को कंपेयर करेंगे। Thank you for watching, have a great day.